नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों मैं आप सबके लिए दोबारा से एक नए वीडियो लेकर आ चुका हूं और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि एमका का मार्क टू वेरिएंट कब तक अपनी पहली उड़ान भरेगा और चाइना को चैलेंज करने के लिए क्या भारत को 100 टन क्लास के स्ट्रेटेजिक Bomber और एक एयरक्राफ्ट कैरियर की आवश्यकता है और भारत Project Vishnu के तहत कौन-कौन से हाइपरसोनिक वेपन्स को बना रहा है और क्या जो भारत का Rustom-2 Drone है वो वेपन्स को अपने साथ ले जा सकता है। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपके पास भी कोई क्वेश्चन है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं अगली बार उसे कवर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला सवाल आ जाता है ओम कंजले जी की तरफ से। हालांकि दोस्तों मैंने प्रोनाउंस सही किया है या नहीं माफ कीजिएगा। तो एमका का जो मार्क टू वेरिएंट है वो कब तक अपनी पहली उड़ान भरेगा? तो देखिए दोस्तों जो एमका का एम के वन वेरिएंट है वो 2024 में रोल आउट होगा और इसी के साथ 2025 से लेकर के 26 में उसकी जो फर्स्ट फ्लाइट है उसको कंडक्ट किया जाएगा और 2028 तक उसके जो पांच वेरिएंट है उनको टेस्टिंग के लिए तैयार किया जाएगा और 2028 से 29 तक उसका जो मास प्रोडक्शन है वो शुरू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जो एमका का मार्क टू वेरिएंट है उसकी फर्स्ट फ्लाइट जब भी होगी वो होगी भारत के 110 से लेकर के 120 किलोन्यूटन वाले स्वदेशी इंजन के साथ। तो अगर आप बात करें हमारे स्वदेशी इंजन की तो दोस्तों जो स्वदेशी इंजन है वो 2030 तक बन करके तैयार हो चुका होगा और Drd ने उस इंजन के 2030 तक लगभग 14 जो प्रोटोटाइप है वे प्लान किए हैं, जिसमें से सात फ्लाइंग प्रोटोटाइप होंगे और सात यहाँ पर ग्राउंड टेस्ट बेड होंगे। तो दोस्तों जो एमका का मार्क टू वेरिएंट है उसका जो मास प्रोडक्शन है वो आप सबको पता है कि 2035 से प्लान किया गया है। तो इस सारी टाइमलाइन को अगर आप देखते हैं तो जो एमका के मार्क टू वेरिएंट है उसकी जो फर्स्ट फ्लाइट है वो आप सबको 2032 या फिर 33 में देखने को मिल सकती है। तो जो एमका का मार्क टू वेरिएंट होगा वो swarm drones, direct energy weapon system और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ आप सबको जो अनमैन्ड की खूबियां है उनके साथ देखने को मिलेगा। और जो इंडियन एयरफोर्स है उन्होंने 80 से लेकर के 90 जो एमका के मार्क टू वेरिएंट है उनको लेने का प्लान बनाया है। तो दोस्तों इसके बाद अगला क्वेश्चन आ जाता है गुरविंदर और साथ में अमय विचारे जी की तरफ से, जो कहते हैं क्या इंडियन नेवी को थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर मिलेगा और इसके ऊपर क्या अपडेट है। तो देखिए दोस्तों हाल ही में एक अपडेट निकल करके आई थी जहां पर बताया गया था कि इस साल का जो डिफेंस बजट होगा उसमें ज़्यादातर जो ध्यान है वो इंडियन नेवी के ऊपर दिया जाएगा, जिससे कि जो इंडियन नेवी है उनके अंदर नए जो शिप है उसको यहाँ पर शामिल किया जा सके। और मैंने आप सबको एक वीडियो में भी इसके बारे में बताया था। तो दोस्तों इस सब के बाद भी जो इंडियन नेवी है वे से लेकर के 2030 तक एक सौ पैंसठ जो नए शिप होंगे उनके ऑर्डर देगी। तो यहीं से पता लग जाता है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि इस साल का जो बजट है उसके ऊपर जो इंडियन नेवी है उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाए। तो जो आईएनएस विक्रांत के बाद हमारा थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर होने वाला है, तो उसके लिए जो कोचिन शिपयार्ड है उन्होंने नए ड्राई डॉक के ऊपर जो काम है वो भी शुरू कर दिया है, जो कि सत्तर हज़ार टन वजनी एक शिप को बनाने में सक्षम है। और आप सबको पता है कि इतना डिस्प्लेसमेंट केवल एक एयरक्राफ्ट कैरियर का ही हो सकता है। तो जो कोचिन शिपयार्ड है वे इस ड्राई डॉक के ऊपर लगभग साढ़े छः सौ से लेकर के सात सौ मिलियन यूएस डॉलर इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि इसको वे 2023 तक ऑपरेशनल कर पाएँ। तो इस सब के अलावा भी जो इंडियन नेवी है उन्होंने हाल ही में एक डिफेंस कमेटी के जरिए जो हमारी सरकार है उनके सामने थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर को लेकर जो डिमांड है उसको सामने रखा था। और चीन भी जो है वो लगभग 2023 से लेकर के 2024 तक अपने फ्लैट डेक वाले एक सुपर कैरियर को लॉन्च कर देगा और 2030 तक उनका प्लान है कि वे लगभग 6 एयरक्राफ्ट कैरियर को ऑपरेशनल कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर जो इंडियन नेवी है उनको थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर की और ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी और इस सबको देखते हुए हो सकता है कि जो थर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है उसके लिए जल्द ही जो भारत की सरकार है वे यहाँ पर अप्रूवल दे दें। तो इसके बाद अगले सवाल में हीरा मित्रा जी कहते हैं, would India go for manned hundred ton class bomber to challenge China super power position. तो देखिए दोस्तों, जो रशिया है वो 100 से लेकर के 120 टन क्लास के पाक दा Bomber को बना रहा है और 2040 के बाद वे इसके अनमैंड वेरिएंट को भी तैयार करेंगे। और चाइना भी अब भी 95 टन क्लास के 230 एच सिक्स Bomber को यूज करता है और चाइना के क्लेम के अनुसार वे 200 टन क्लास के 45 टन पेलोड को ले जाने लायक एच ट्वेंटी Bomber को 2025 तक कमीशन कर लेंगे। तो अब भी भारत Bomber को लेने का प्लान क्यों नहीं बनाता है? तो देखिए दोस्तों, इसके कुछ कारण हैं। सबसे पहले हमें अपनी जो 42 स्क्वाड्रन की संख्या है उसको कंप्लीट करना है और ये करने के लिए जो भारत के लिए नंबर्स का गैप है वो इतना ज़्यादा बड़ा है कि किसी भी अच्छे खासी कंट्री की जो सांसें हैं वे ऊपर चढ़ सकती है। क्योंकि आप देखिए 2035 तक हमें लगभग 300 जो फाइटर जेट है उनको रिटायर करना है और लगभग 400 से भी ज़्यादा जो फाइटर जेट है उनको कमीशन करना है। तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बड़ा नंबर है। कई देशों के पास टोटल इतने एयरक्राफ्ट नहीं है जितने भारत को केवल रिटायर और कमीशन करने हैं। और जो Bomber होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं और एक Bomber की जो कीमत है उसमें लगभग चार से लेकर के छः जो राफेल फाइटर जेट है उनको यहाँ पर लिया जा सकता है। और रही बात यहाँ पर अगर हम नॉन स्टेल्थ Bomber को अपने बेड़े में शामिल करते हैं तो वे किसी भी एयर डिफेंस सिस्टम के लिए काफ़ी ज़्यादा आसान टारगेट होते हैं और Bomber जो है वो लॉन्ग रेंज अटैक के लिए होते हैं, जबकि भारत को कहीं पर भी इतनी दूर जो मिलिट्री ऑपरेशन है वे नहीं करते हैं। और इस सब के अलावा भी अगर हम एक Bomber को कमीशन करते हैं तो हमारी आवश्यकता कितनी है वो काफ़ी ज़्यादा छोटी होगी। तो ऐसे में केवल डेटरेंस क्रिएट करने के लिए एक Bomber को लेना ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होगा। तो इसी कारण से भारत ने अभी के लिए जो Bomber है उसको प्लान नहीं किया है। और साथ ही साथ अगर हम खुद से बनाते हैं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। लेकिन दोस्तों हो सकता है कि हम भविष्य में जो एक Bomber है जो कि छोटे साइज का हो लेकिन स्टेल्थ हो, उसको यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। तो इसके बाद अगले सवाल में शक्तो भट्टाचार्य जी ने पूछा है कि Project Vishnu हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में वीडियो बनाओ। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि भारत Project Vishnu के तहत दो हाइपरसोनिक मिसाइल्स को बनाएगा, जिसमें एक होगी यहाँ पर 700 किलोमीटर तक हमला करने लायक और एक होगी 2500 किलोमीटर तक हमला करने वाली मिसाइल। तो ये दोनों हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलें यहाँ पर मेंशन की गई है। तो यहाँ पर जो 700 किलोमीटर वाली मिसाइल होगी वो हो सकता है कि भारत की Brahmos 2 हो, क्योंकि यहाँ पर जो Brahmos 2 है उसकी रेंज 700 से लेकर के 1000 किलोमीटर तक बताई जाती है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि ये Brahmos 2 मिसाइल हो। तो इसके बाद जो सेकंड मिसाइल है जो कि 2500 किलोमीटर तक हमला करने में सक्षम होगी, तो या तो ये एक नई मिसाइल होगी इस प्रोजेक्ट के तहत, या फिर यहाँ पर जो Brahmos 2 मिसाइल होगी उसकी जो रेंज है उसको यहाँ पर एक्सटेंड किया जाएगा, यानी कि आप इसे Brahmos 2 का एक एक्सटेंडेड वेरिएंट कह सकते हैं। तो भारत इन दोनों मिसाइलों को बनाने के लिए जो एच एस टी डी वी है यानी कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल, तो दोस्तों इसके जरिए हम अलग-अलग टेस्ट को कंडक्ट कर रहे हैं और साथ ही साथ इसके जरिए जो स्क्रैमजेट इंजन है उसको भी हम बना रहे हैं, जिसका इस्तेमाल आने वाले समय में इन दोनों हाइपरसोनिक वेपन्स में किया जाएगा। तो अगले सवाल में दीप सागर जी पूछते हैं क्या Rustom-2 पर मिसाइल और बॉम्ब्स को लगा सकते हैं? तो देखिए दोस्तों, जो Rustom-2 है जिसे अब हम Tapas 201 Drone के नाम से जानते हैं, तो इस साल इसके हाई एल्टीट्यूड के ऊपर लॉन्ग एंड्योरेंस के जो टेस्ट है उनको कंडक्ट किया जाएगा। तो बताया जाता है कि ये लगभग 350 किलोग्राम तक का जो पेलोड है उसे अपने साथ कैरी कर सकता है। वैसे तो ये जो ड्रोन है ये एक नॉर्मल यूएवी के तौर पर डिज़ाइन किया गया है, ना कि एक यूसीएवी के हिसाब से, लेकिन फिर भी हम चाहे तो इसके ऊपर मॉडिफिकेशन करके 4 किलोमीटर तक हमला करने लायक नाग और साथ में 7 से लेकर के 10 किलोमीटर तक हमला करने लायक जो हेलिना मिसाइल है उसको यहाँ पर इंटीग्रेट कर सकते हैं और कुछ जो अनगाइडेड बॉम्ब्स है उनको भी यहाँ पर माउंट करना पॉसिबल है। इसके बाद अगले सवाल में जो प्रदीप सेन जी हैं वे पूछते हैं, can we choose Queen Elizabeth aircraft carrier design with catapult system for INS Vishal, it will be save our time. तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले जो इंडियन नेवी है उन्होंने कुछ दिन पहले यहाँ पर बताया था कि वे कोस्ट के लिए हो सकता है कि जो कैटापुल्ट सिस्टम है उसको अपने एयरक्राफ्ट कैरियर में अब इंटीग्रेट ना करे, यानी कि जो कैटोबार एयरक्राफ्ट कैरियर का जो प्लान है वो यहाँ पर ड्रॉप किया जा सकता है। और इस सब के अलावा अगर आप बात करें यूके के क्वीन एलिजाबेथ एयरक्राफ्ट कैरियर के डिज़ाइन की, तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट डिज़ाइन है। यहाँ पर जो टू रूम कंट्रोलर है उनको यहाँ पर रखा गया है और इस सब के साथ काफ़ी ज़्यादा एडवांस डिज़ाइन वो है। इसके बाद रही बात क्या यूके हमें उस एयरक्राफ्ट कैरियर के जो डिज़ाइन है उसको देगा, तो देखिए दोस्तों जब यूके इस एयरक्राफ्ट कैरियर को बना रहा था तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा हमें ऑफर दिए थे और साथ में यहाँ पर हमें कहा था कि हम चाहे तो इस प्रोजेक्ट का जो हिस्सा है वो बन सकते हैं। और साथ ही साथ अब भी यूके हमें जो उनका सिक्स जनरेशन का फाइटर जेट है उसके लिए भी एक पार्टनर बनाना चाहता है। और इसके बाद रही बात डिज़ाइन में चेंजेस करने की, तो वो भी भारत बड़ी आसानी से कर सकता है क्योंकि वो एक डिज़ाइन है, वो अभी यहाँ पर बन करके तैयार नहीं हुआ है, तो हम उसमें जैसे चाहे वैसे चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बनाने के बाद उसमें कुछ चेंजेस चाहते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। जैसे कि अगर आप देखते हैं हमारे आईएनएस विक्रांत को लेकर के, तो उसकी जो लिफ्ट है उसको लेकर के कुछ इशू यहाँ पर रहते हैं, तो अगर अब हम उसमें जो चेंजेस है वो करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। लेकिन जब उसे डिज़ाइन किया जा रहा था तो तब उसमें जितने भी जो चेंजेस है वे काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से, काफ़ी ज़्यादा आसानी के साथ यहाँ पर पॉसिबल थे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। और साथ ही साथ जिन लोगों के क्वेश्चन रह गए तो उनके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं, अगली बार मैं कवर करने की कोशिश करूंगा और आप भी अपने क्वेश्चन को कमेंट सेक्शन में जा करके लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।